हेलो दोस्तों नमस्तकार आज हम लोग मेंसुलेशन के पारे में पढ़ेंगे इससे बहुत ज्यादा प्रेस्टन आता है मेंसुलेशन मतलब छेत्रमिती है इससे बहुत टाइब पुछे जाते हैं आयत हुआ वर हुआ घन घनाप गोला इस सब क्या आता है दो तीन जी पुछ पुछा जाता है छेत्रफल पुछा जाता है उनका विकड़ पुछा जाता है तो हम देखते हैं कि छेत्रमिती में कैसे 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 क्वेस्टन आते हैं और कितने प्रकार की क्वेस्टन बनते हैं देकि छेत्रमिती में हमें दो टाइप से क्वेस्टन बनते हैं एक टूडी प्रीडी फान एक 3D फान है कि तोली मतलग दो डइमेंशन इनक्राथि है और की मैरेशिए 3 यह तैनल सभी थो तो कि तता है होता है और वर्ग होता है ब्रित होता है समांतर चत्रभुज होता है यह सब तूड़ी के तर रता आते हैं और थीड़ी में घन आता है घनाब आता है गोला आता है संपू आता है इससे रिटेट क्यस्टन आते हैं तो टूड़ी में जैसे आयत में देखिए आप तूड़ी का मतब तो आपको समझते हों जैसे एक आयत दो एक पेज पर दो ही डायक्सन रहेगा एक पेज पर उससे दस आजा सकता है इसको वर्ग को भी देखिए एक इसमें तरदी आ गया इसको आयत देखिए यह एक आयत है यह एक वर्ग है यह एक ब्रित है यह एक समानता चत्रभूज है और चत्रभूज भी इसी में आता है समानता चत्रभूज और घंगनाव में ट्र डाइमेंचन आते हैं ऐसे करके थी डायमेंचन जो होता है वह गयं घंगनाव परिमाप यह एक जान में बारबार पूछा जाता है तो हम पहले फार्मूला देखेंगे उस पर कुछ क्वेस्टन देखेंगे तो आए स्टार्ट करते हैं आयत से फिर वर आज टूड़ी देखते हैं टूड़ी में पहला था आयत कि मैं आयत क्या होता है आयत में यह दो भूजाएं पहलग रहेंगी और यह को लुए रहेंहे और दूसरी भूजार भी है, तो अब देखे इसमें क्या पुछा जाता है? पहला इसका परिमाप पूछा जाता है, इसका क्या होगा? और इसका परिमाप को हम A से दिखाते हैं और इसका छेत्रफल पूछा जाता है और इसका विकड कुछा जाता है विकड इसे बोलते हैं जब कि इस सिर्ष से इसको मिलाते हैं इसको डी से दिखाते हैं तो यह विकड हो जाता है इसका चेतफ़र को ए से दिखाते हैं बिकड को डी से दिखाते हैं तो अब देखिए इसका फार्मूला क्या बनता है अगर परिमाब निकालेंगे, परिमाब का मतलब क्या होता ही? अगर इस बिंदू से चलके अगर वापस कुछी बिंदू के आ गए, तो चली गई, दूरी वही परिमाब होता है अगर देखते स Som Kayle and Maath, झेलेमर हमने मापा है, और परिमाब क्रम करणा है अगर हम इस बिंदू से चलके इस बिंदू तक वापस आते हैं तो कितनी दूरी चला है तो इसी को हम परिमाप बोखते हैं देखे परिमाप हमने यहां से कितना दूरी चला ए चला फिर बी चला तो ए प्लस बी दूरी तो चला और इसके बाद देखे ए से बी तक यहां गए यह भी होगा और यह बी है तो यह क्या होगा यह भी होगा आप देखे एक बार और ऑसमें इसका गोड़ा कर देते हैं एक भुजा और दूसरी बुजा को आपस में गोड़ा कर देंगे प्लस कोड़़ेंगे जैसे निकालेंगे यह कौन सा चत्रभूज है समकोड़ चत्रभूज है आप जानते होंगे पाथा गुरस का पन्म क्या होता है कि अगर क्वर निकालना हो तो अडर रूट अधार का स्कॉर प्लस लंब का इसको है देखिए यह आधार है यह लंब है तो इस तरह से अपना यह विकर निकल जाएगा अब देखिए इस पर जैसे question कैसे पुछा जाता है अगर हमें देदेगा question इसकी कहतेगा कि एभ भूजा दीया हुआ है पांच दिया है जैसे माहतीजी और दूसरी भूजा अगर दिया है बाएटे 6 तो अब इसका पुछेऊंगा कि परिमाफ क्या होगा अब इसको पिर मूप यहाँ रखेंगे और यहां रखेंगे 6 तो क्या रां इसर 5 6 11 11 दूना 22 आ रहा है इसको हम परिमाप निकालते हैं तो s equal to 2 into a plus b 2 के a के स्थाम पर क्या रखेंगे 5 b के स्थाम पर क्या रखेंगे 6 यह हुजाएगा जाएगा इस तर से परिमाप चोटे आते हैं इसका एक दिया रहेगा और दूसरी भुजा दी रहेगी परिमाप निकालना है और इसका छेत्रफ़ल बताई कितना होगा अगर छेत्रफल निकालना है कि फार्मुला क्या होता है एंटू बदाए थे तो पांचहें बी के स्थाम पर क्या आपके सिख्के से कि यह आगया थटी अ क्या इसका मिंटर असका चिभर से मीटर दिता है चिले तो योर। यह कि उ स्टुटाएगा यह मिंटर निकालना थे किया खड़़ाईगा चीनतिया यह किमनेट رी नोटे अगर विकड निकालने के लिए डी जो हो जाएगा अंडरूट ए स्क्वाइर ब्लस बी स्क्वाइर एक स्थाम पर क्या रहा है पांच का स्क्वाइर इसका छे का स्क्वाइर कितना जाएगा पांच का स्क्वाइर 25 छे के स्क्वाइर 36 अगर इसको साल करते हैं तो 6 5 11 3 2 5 6 अं मैं वर्ग पर चलता हूँ देखिए आयत और वर्ग में अंतर यही होता है कि यह है इसमें से चारों हुजा इसकी बराबर होती है यह है यह है यह आपस में बराबर होती है यह होगा यह भी होगा यह होगा यह होगा और आयत और वर्ग में समानता क्या है समानता यह है कि यह देखिए इसमें भी 90 डिगरी पर यह है यह भी 90 डिगरी पर है और आयत में भी था और ये भुजाय परिमाब उसमें भी थी और इसमें भी परिमाब पुछा जाता है चितरफल पुछा जाता है तो आप देखिए इसका परिमाब हमने बोला था कि चली हुई दूरी है मतलब हम यहां सब चलते हैं तो कितना यहां चले फिर यहां तका है 2 A हो गया यहां तका है 3 A हो गया यहां तका है तो 4 A हो गया तो इसका परिमाप क्या हो जाएगा फोल ए हो जाएगा और इसका च्छत्रफल क्या हो जाएगा हमने बोला था कि ए गुजा और दूसरी गुजा को लेते इनका गुड़ा कर लेते हैं तो ए इंटू ए इनक्या हो जाएगा इसका बिकर निकालना है तो क्या होगा तो हमने उसमें बताया था कि यह देखिए कौन सा कोड़ बना रहा है एक संकोड सिभूज बना रहा है तो इसका डी निकालना है तो इसमें भी क्या होगा लंब आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर अब इसको साल करेंगे तो क्या आएगा यह हो जाएगा टू ए स्क्वायर और फिर यह तो बाहर निकल जाएगा अंडरूर्ट नीचे बिए बुजाएगा तो यह इसका क्या होता है डाइगोनल यह होता है आप इसके थान्मिन राखेंगे इसपे आप्वस्चन कि इसे प्रफ़ निकाल सकते हैं जैसे मालेजें यहीं क्वेस्चन दिया है इसमें पांच और छे दे रखा है पांच और शे तो नहीं वहेगा देक क्या बनता है फार्मूला कि देखिए यहां पर एए रखेंगे में फर्मूला निकालना भी सिक्षा रहा हूं निकाल सकते हैं तो इसका परिमाब क्या हो गया पोर एक हो गया तो है पांच हैंत और 5 इन्टूशार इन्टूश है इसका परविबध कि अधिया बीश मीटर और इसका च्राइन सबद्रस आएंगा हॉआ आदेत्र धौई हो जाएगा रोक्ति-टो खुर्ट तो पाच इन्टूपाच यहां पांच आएगा तो कि नौड़ दायेगा 25 कि यहां मेंटर आएगा यह मेंटर का तो यह देखेंगे इसका विकड क्या जाएगा इसका विकर का फार्मुला अगर भूल भी जाते हैं तो आयत का याद रहेगा समकोड चत्रुफुट समकोड जो त्रिभुजे उसका याद रहा कि यह है तो अब डारेट इसका अगर यह भूल भी जाते हैं तो आप डारेट यहां पर रख दिजये वान यहां फिर यहां भी एई ही है क्योंकि बीगे अस्थान पर क्या था यह है तो यहां भी इसका रग दिजी जब भूलते हैं तब के लिए फिर आप देखिए क्या हो जाएगा यह आगया फार्म ना देखिया में फार्मला यह बताए था आप भूले हैं तो फिर यहां एक युवा अस्थान पर क्या मान दिया हुआ है एक अस्थान पर पांच दिया है अंडरूट टू करके यह आतम आ जाएगा इसका डाइगोनल आ जाएगा यहीं एक्जामिन पूछा आप निकाल सकते हैं अब हम लोग चलते हैं समांतर चत्रभूज की तरव कि अग्यों कि समांतर चत्रभूज में भी हमारा अपसर चत्रफल पूछा जाता है क्योंकि परिमा पे भूजाएं जोड़ी जाती है अब समांतर चत्रभूज होता कैसा है इसकी दो भूजाएं पैलल बूती है यह जैसे है पैलल और यह भूजा पैलल है और यह आपस में यह पैलल होगी और यह इसके पैलल होगी यह समांतर चत्रभूजि अगर इसकी गुजाएं को माणते हैं डूसरे को मानते हैं भी तो और यह हो गया पैलल है यह भूजा इसके पैलल हैं अभी यह उसके बताएं यह कोड के बराबर होता है यह सब हम हम आपको आगे बताएंगे पहले दिखते हैं कि इसका रिस औक प्लस वी फिर इधर वी अह परिमाप हो जाएगा अब इसका शित्रफ़ निकालना है कि और अज़ा है तो है यह निकालना तो इसके दिए यह अगर प्रपुंडिकूलर होता तो एंटू बी कर लेते यह समानतर है इंगल पर काट रहा है इसलिए हम इसके फार्मिले के लिए यहां से हाइट ले लेते हैं उपर से लंब डाल देंगे इस फुझा पर तो यह उच्छाई हो गया तो यह इसा बहुत इंपॉर्टन है इस पर इससे तो बहुत नाग के वरावई से आता भी नहीं है पर इस फार्मिले से बहुत सारे क्रेस्टन आते हैं अब भी जैसे आपका कोई दिया रहा अब हम एक और एक्जामपल ही देख लेते हैं कि एक के स्थामपल दे दिया और यहां चार्डी fel क्या होगा इसकंड आलमस रजद सैंसा dental आके संसा रहेख पार्मुलामोला है तो central 3 रखा है इस मीटर में अगर दे रखा है तो मीटर स्कॉयर हो जाएगा तो यह हो गया समानतर चत्रपुज की इसी से पूछता है कि अब हम लोग देखते हैं सम चत्रपुज कि अब अब सम चत्रपुज कैसा होता है सम चत्रपुज में बस यह भूजा समानतर तो रहेगी और यह भी bekommt हैं पर हम देखाना कैसे रहेगी कि फिर स्मिठा देते हैं ऑब swoje prop GI देखे होंगे ना जो मिठाए के मिलती है तो वैसे एक बर्फी है अपनी बर्फी है ऐसे ही होता है तो पूरा देखिए ये भुजा इसके समानतर है और ये भुजा भी इसके समानतर है जैसे उसमें था समानतर चत्रूज में था पर इसमें क्या है इसमें चारो भुजाएं बराबर है अगर ये ए है तो ये भी ए है औ और ये भी ए है तो अब ऐसे इसके लिए अगोर हम परिमाप निकाले तो यहां परिमाप क्या हो जाएगा अब चारों को जोड़ दीजी जैसे सम्में जोड़ते आये हैं इसलिए यहां से चले ए कितना हो जाएगा फोर ए हो जाएगा अब और अथर च익ल फेड है और इसका चित्रफल क्या हो जाएगा चित्रफल अलग फार्माप बनता है कि इसको अच्श को लिए अपूसर टिया लगता है कि यह और तो से हम बताएंगे काशेम निकालते हैं पर आप से नही Nur पाएंगे इसके लिए डाइयोगोन तकि इसके बंता है इसको माल लेते हैं इसको वालेते हैं डूसरा रिखर यहीं इसका विखरता है अभड़ियान है आप देख लेड़ेगां पुछेगा कि एक सम्चत्रुभूज की एक विकर्ड अगर 10 cm है अगर दे दिया डीवन डीवन दे दिया है 10 cm है और डीटू दे दिया है दूसरा विकर्ड छे सेंटीमिटर है इसका छेत्रफल निकाल दे तो छेत्रफल कैसे निकलेगा यह हो जाएगा फर्मला क्या है एक बाटे 2 D1 इंटु D2 अब D1 के स्थान पर क्या माने एक बटे 2 लिख लिखे जे दीवन के स्थान पर 10 लीटू के स्थान पर 6 इसको अगर काट दीजी यह 3 हो गया दस टैन 30 यूनिट क्या होगा देखे सेमी इंटु सेमी दो बार हुआ है इसका क्या हो जाए है सेमी स्क्वाइर होगा अब हमें डाइगोनल न दिया हो हमें सिर्फ हम भुजाएं दी हैं और कोई डाइगोनल दिया है तो कैसे इसमें रिलेशन एक होता है उसके लिए अलग फार्मुला देखिए यह बहुत इंपार्टन फार्मुला जो इसको इस पर बहुत सारे क्यूस्टन रेलिवी में हुआ है सस्टी में हुआ बहुत सारे एक्जामों में इस पूस्ता है कि इस पर क्यूस्टन देगा कि जैसे बोलेगा एक भुजा एक बुजा मतलब इसकी एक बुजा कितना है इस बुजा कमान दे दिया जैसे इस बुजा कमान तो फिर इसमें जो संबंध बनता है यह धूमने जाए अई पर को पुछ। पूछे का दूसरे डाइगोनल का मान बताईए और दूसरे डाइगोनल भी नहीं पूछता है अकसा छेतरफल पूछता है तो देखिए अगर हमें दिया कि पूछा है जिसे मैं एक जामें क्रिश्टन लिख दे रहा हूं इस दूरों को मिटा दे रहा हूं आपको अगर हमें दे रखा है और हमसे छेतरफल ए पूछ रहा है कैसे निकालेंगे इससे तो देखिए हमें दिया एक भूजा का मान क्रिश्टन देखिए फिर से एक भूजा का मान पांच है और उसका एक विकड़ 10 cm है तो उसका छेतरफल ग्याद कीजिए तो हम तो छेतरफल का फ विकड तो दे रखा है दूसरा विकड तो दिया ही नहीं है तो हम कैसे निकालेंगे दूसरे विकड को तो दूसरे विकड निकालने के लिए यह फार्मला बनता है और अक्सर इस फार्मले से क्रिशन आने ही दरते हैं जाम में जब बनाता है तो इस फार्मला पर रहता है तो यह कितना हो गया पच्छा पच्छीश चोगे सो और दर दहां यह भी सो हो गया प्लस डीटू इसमें देखी हमारा कट गया है डीटू कमाद जीरो आ जा रहा है पर डीटू कमाद जीरो नहीं आया उसमें कुछ वैलू आती है इसलिए हम इसको रख लेते हैं 7 रख लएते हैं अब देखें क्या आता है क्योंकि जीरो तो होता नहीं है हम अपने से लिए है डाटा इसलिए आ गया है 7 7 का स्कुरे क्या होगा अगो पूंचास हो जाएगा आप इससे देखिए लाएँगे डीटू का स्क्राइब अब डीटू का इसक्राइब इधर इधर में सौ में से उन्चास जब घटाएँगे तो यह देखिए 10 में से नो गया एक फिर नो में से चार गया पांच एक क्या मूंत ओ यह डूट का जो गया है इसको दिट्वाण कितना अगया डिट्वान अगया अंडरूट 51 अब छेतरफल अब कैसे यहां से निकाल सकते हैं यह पार्मूला हो गया और यहां पर रखेंगे एक बटे दो डीवन कमा है साथ दिया है और डीटू पहान अंडर रूर 51 आया है अब फिर इसको करनेंगी ऐसे निकाल सकते हैं ऐसे बहुत सारा क्यूश्चन आता रहता है तो यह हो गया एक समांतर चतुर सम्चत्र पुझ का अगर समांतर चतुर को यह देолीन है व Tik के फार्मूला वहां में समांतर चत्र पुझ के बन जाता है उसमें क्वेश्चन आते ही हैं तो उसमें क्या होता है इसमें देखिए अगर सम्मानतर यह होता तो यह ब था तो यह भी होता तब के लिए देखिए आप यहीं से लिए उस फार्मले को निकाल लिए इधर का तो मान समान रहेगा इधर का मान भी देखिए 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 4a² है तो इधर के मान में क्या होता है 2a² प्लस b² मतलब एक भुजा का 4 प्लस दूसरी भुजा काağı q को सब नलब हिसका है को ऩnt यहां पर एक ही रखतें एक भी रहते तो इसका क्या होता है होता जब इसका गुड़ा करते तो यह भी फूरी स्कॉयर हो जाता तो वैसे दोनों तो से में पस आप देखे कि इसमें जो था सम चत्रभूज में सब बुजा बराबर होने को जैसे बी के स्थान पर एही रखा हुआ था तो इसलिए अगर यहां पर एह रखेंगे बी के स्थ यह किसके लिए फार्मगा था समांतर चत्रभूज के लिए जो इसके पहले भी पढ़ाये थे समांतर चत्रभूज ही पर इस पर क्वेस्टन देखना ज़िस पर वह गुजाकमान यह देगा दूसरी प्विकर्ण बिकर्ण पूस्थ देगा पर सबसे अधिक इंपर्टेंट यहीं है इसने छेट फ़ल निकालने के लिए हमारा पूछता था कई बार कई जामू में मैंने देखा हूं यह कुछिस्टन बार बार इस फार्मले पर आते हैं और लड़के नहीं लगा पाते हैं यह सोचते हम तो फार्मलब डीवन डीटू याद किये थे हमारा तो यहां भुजा दिया है डीटू दिया ही नहीं है तो फिर यह लेशन आपको यह जरूर याद करना है अब हम आगे चलते हैं अब कौन सा चत्रबुज होता है समलम चत्रबुज है कि समलम चत्रबुज में देखे क्या होता है इसमें दो ही भुजाएं बस समानतर होती है यह भुजा हो गया और यह हो गया यह दोनों भुजाएं समानतर है और यह दोनों भुजाएं देखे समानतर नहीं है यह दोनों भुजाएं समानतर नहीं और इनके मान भी समान नहीं है और कि इसमें किसी की भी मान समान नहीं होते है अगर इसको ए दिया है यह बी दिया है यह C डिया है, यह D भुजा है, तो इसका अगर परिमाब निकालना हो तो क्या ? परिमाब को हम किसे दिखाते है , एस दिखाते है तो चारों को जोड दीजे, ABCD अगर छहते फ्रफल इसका निकालों में क्या लाते है ? फ्रफलको किना आतो हbung दिखा रहे थे भूता है भी यहां से हाइड दे रहती है अ कि एच इसांट का गुड़ा कर दे तो यह इसका फार्मुरा बन जाता है और इसका छथफ़ा पूछा जाता है तो इसमें छथफल दे रखा है जैसे एक्जामपर के तोर पर हम देखते हैं कहेगा कि दो समांतर भुजाएं जिनका वैलू यह है जैसे एक भुजा अगर दे रखी है नौ दे रखी है दूसरी भुजा 11 दे रखी है 11 तो नहीं होगा चोटा होगा तो इसको साथ कर लेते हैं और इसकी उचाई मेट और आट है तो इसका छेतरफल निकाल यह आसानि सकते हैं यहां यह है कि में शुट्य में हमें कट्छी नहीं आता है थे याद तो कुरिस्टिन बन जाएंगे आपकी एग्जामीं क्विस्टिन बन जाएगा यही फार्मूला याद करना है तो आप याद रखे गई यह बन दे रख्था है लीक दे रखा है घ्रका है हाइट क्या दे रख्या है आड दे रख्या है एक पठे दो नौ साथ शोल उग और यह आठ अगर इसको काटेंगे 2 1988 को यहां भी आठ आ गया किटना हो गया चॉश्ट उनित क्या होगा अगर यह दे रख्या यह को गया सम्लम लबयको एक लाश्ट है फड़्ली चत्रभुजाः जाए Mac नहीं होगी तो केसा हो है अब इसकी कोई भुझा समानतर नहीं एगल पर है तो अगर इसमें और यह देता है एक बुजा कमान इतना दूसरे बुजा कमान वी होगे तीसरा बुजा कमान सी रखते हैं तो परिमाप तो स्यम हो जाएगा बस इसका छेटफल निकालने का लाक्ष फर्मुना देख लिए इसमें हम क्या करते हैं कि पहले विकड इसका दिया रहेगा जब इस टाइप कुछन मनेंगी तो इसका विकड दिया रहता है और यह भी दिया रहता है कि विकड से लंबवत दूरी इसकी दिया रहेगा तो आप इसको कैसे निकालेंगे देखिए इसमें सबसे अच्छा यह देखिए कि क्या बना रहा है एक यह दो त्रिभूज बना रहा है जैसे ही आप विकड डाले तो इधर एक त्रिभूज बनाया इधर एक त्रिभूज बनाया तो अब त्रिभूज का आप जानते होंगे क्या होता है त्रिभूज का सुत्र निकालने का एक वटे दो होता है फिर बेस होता है और आधार इंटू उच्छाई होता है आधार इंटू उच्छाई अब बस इसी को फालो करेंगे देखे एक का बेस यह है अभी हम आपको यहां देखते हैं परिमाद तो आप निकाले लेंगे ADCD यहीं होगा और छेतरफल के लिए जो है अब यह बटे दो अब दो त्रिफुज बनाया है तो इस वाले त्रिफुज का देखते हैं कितना चेतरफल बनेगा तो इसका अधार क्या है इसका अधाय डी है और उचाई कितनी है? H2 है यह तो एक त्रिभूच का हो गया दूसरे त्रिभूच का अच्छे तफल क्या होगा? 1 बटे 2 आधार क्या हो गया? इसके लिए भी आधार D ही है और उचाई क्या है? H2 है अब देखिए इसको अगर कामन क्या लिया जा सकता है? 1 बटे 2 और क्या कामन लिया जासता है? इसमें भी D है इसमें भी D है तो D को भी कामन ले लिजिए फिर क्या बच रहा है? H1 प्लस H2 तो यह होता है चत्रभूच का फर्मूला किसी भी चत्रभूच को निकालना है तो इसके लिए फर्मूला यह बनता है और इसमें आप यही रहेगा कि एक्जाम्पल में क्या कीवे रहेगा? हम एक्जाम्पल देखते हैं कैसे इसका निकालते हैं? तो यही देखा कि एक अगर इसका एक विकड़ दस सेंटिमीटर है और उस विकड़ पर उसकी लंबवाद दूरी सिर्ष से लंबवाद दूरी कितनी है? अगर यह दे रखा है चार यह दे रखा है दो तो इसका छित्फल निकालिए तो इसमें आप देखे रखे दीजी एक बटे दो इसका कितना दिया है? दस दिया है फिर H1 प्लस H2 यह 4 दिया है यह 2 दिया है तो यह 4 रखिए यह 2 रखिए तो कितना हो गया? एक बटे 2, 10, 4, 2, 6 इसको काड़ दिया है 10, 10, 10, 30 अगर जो भी यूनिट दिया है अगर सेंटिमीटर में दे रखा है कि आज हम लोग पढ़े आयत पढ़ लिए आयत पढ़ लिए, वर्व पढ़ लिए समानता चत्रभुज पढ़ लिए सम चत्रभुज पढ़ लिए समलम चत्रभुज पढ़ लिए और चत्रभुज पढ़ लिए तो यह देखे चत्रभुज के जो अगले वीडियो में और जो है 2D और 3D जो बताए थे आपको स्टार्टिंग में उसको भी देखते हैं में सुरसन के जो फार्मूले हैं एक्जामपल्स है ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें थेंक्यों